दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं NZW vs BDW, मतलब कि न्यूजीलैंड वुमेन्स और बांग्लादेश वुमेन्स के बीच में जो वुमेन्स टी ट्वेंटी I का सेकंड टी ट्वेंटी I मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और आप लोगों को बताता चलूँ इस मुकाबले से रिगार्डिंग और कोई भी मुकाबला जो कि मैं कवर करता हूँ उसकी final team with updated guidance team आप लोगों को मेरे telegram के चैनल पर ही मिलती है, जिसका कि लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया। अगर लिंक वर्क नहीं करता है तो क्रिक 2580 आप लोग लिख कर सर्च करके भी यहाँ पे आ सकते हो। पहले कोशिश करना लिंक से आना, तभी आप सही जगह पे आओगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है जहाँ पे वो नकली सब्सक्राइबर बोर्ड द्वारा I think subscriber बढ़ा कर बैठे हैं। ठीक है, तो आना तो सबसे पहले आप लोग पिन मैसेज चार नवंबर और छः जून का चेक कर लेना। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे आ जाना, देख सकते हो पहला मुकाबला जो कि खेला गया था वुमेन्स का, यहाँ पे एकदम अल्ट्रा क्लीन स्वीप हुआ था। तो कुछ इस, इसी प्रकार की टीम और गाइडेंस के साथ प्रोवाइड करा दी जाती है आफ्टर टॉस, तो आप लोग यहाँ पे जरूर आ जाना। चलो दोस्तों फाइनली हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बताता चलूँ ये मुकाबला खेला जाएगा चार दिसंबर को, सेकंड टी ट्वेंटी I मुकाबला है, यहाँ पे मैं अपडेट कर लेता हूँ। तो देख सकते हो सेकंड टी ट्वेंटी I का मुकाबला चार दिसंबर को छः बज के तीस मिनट पर, मतलब सुबह छः बज के तीस मिनट पर आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा, जो कि यूनिवर्सिटी और ओवल ड्यूनिडिन का ग्राउंड रहने वाला है न्यूजीलैंड का। ठीक है, अब यहाँ पे पिच क्या कुछ बिहेव करती है, तो मैं हर बार कहता हूँ वुमेंस मुकाबला जो होता है ना, वहाँ पे मोस्ट ऑफ the pitches जो होती हैं वो बॉलिंग फ्रेंडली ही होती है। तो आप लोग यहाँ पे भी कुछ इसी प्रकार का मान के चल सकते हो। अगर न्यूजीलैंड वुमेंस की टीम फर्स्ट बैट करती है तो थोड़ा ठीक ठाक स्कोर बन सकता है, अदरवाइज यहाँ पे बांग्लादेश वुमेंस की टीम फर्स्ट बैट करेगी तो आप लोग मतलब सौ के अंदर ही स्कोर मान के चल सकते हो। हेड टू हेड मुकाबले देख लिया जाए तो दो मुकाबले इस ग्राउंड पे सॉरी हेड टू हेड में दो मुकाबले खेले गए हैं, जहां पे दोनों मुकाबला न्यूजीलैंड की वुमेन्स टीम ने ही वोन किया, बांग्लादेश वुमेन्स टीम का खाता नहीं खुला है। अब इस ग्राउंड पे देखिएगा तो कोई भी मुकाबला नहीं खेला गया, बाकी इंटरनेशनल भी नहीं खेला गया, डोमेस्टिक भी नहीं खेला गया। ठीक है, तो बात करते हैं यहाँ से न्यूजीलैंड वुमेन्स की क्या कुछ possible playing eleven with recent score card रहने वाला। तो इनके तरफ से देखिएगा सोफी डिवाइन जो कि कैप्टन है, इनके साथ सूजी बेट्स ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। दोनों ही लाजवाब खिलाड़ी हैं, पैंतालीस रन प्लस बॉलिंग भी करती हैं। सोफी डिवाइन बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था, बाकी सूजी बेट्स के इकतालीस रन थे। अमेला केर की बात करते हैं तो सत्ताईस रनों का स्कोर इन्होंने भी किया था, बाकी बॉलिंग से भी इनको एक विकेट मिला था। माइडी ग्रीन जो कि आप लोगों को चार नंबर पर खेलते हुए दिख जाएंगे। अब जो लाइन अप आया था वहाँ पे ये पाँच नंबर पे शो हो रही थी, लेकिन पिछले मुकाबले में चार नंबर पे खेली थी, तो फिलहाल हम लोग भी चार नंबर पे मान के चलने वाले हैं, जिन्होंने छत्तीस रनों का स्कोर की थी। ली तहाऊ की बात करते हैं तो तेरह रनों का स्कोर ये की थी, प्लस बॉलिंग से भी इनको चार विकेट मिला था। लॉरेन डान को बैटिंग करने का मौका ही नहीं मिला था, बाकी हीली जॉनसन ने लाजवाब परफॉर्मेंस किया था, तीन विकेट इन्होंने निकाला था। जॉर्जिया प्लीमर ये यहाँ पे शो हो रही थी वन डाउन, लेकिन इनकी बैटिंग ही नहीं आई थी। बाकी देखिएगा जिसका मैकफेडिन जो कि विकेट कीपर खिलाड़ी है, काफ़ी नीचे खेलती हैं, बैटिंग ही नहीं आई थी। जेस केयर को कोई भी विकेट नहीं मिला था, वहीं फरहान जोन्स को दो विकेट मिला था। इनके तरफ से देखो ओपन डेथ बॉलर जरा हम लोग चेक कर लिया जाए तो देखो वुमेन्स क्रिकेट में ज़्यादा कुछ वैसे फिक्स नहीं लगता रहता है, जहां तक मुझको लगता है मेरे अकॉर्डिंग फरहान जोन्स के साथ जेस केयर को ओपनिंग में मान सकते हो, वहीं डेथ में ली ताहू और हेली जेंसन को आप लोग मान के चल सकते हो। अब जो खिलाड़ी यहाँ से इनके तरफ से आप लोगों को अच्छी खासी ओवर करती हुई दिख सकती हैं। अब देखो बांग्लादेश वुमेन्स की टीम पिछले मुकाबले में पहले ही ऑल आउट हो गई थी, तो इस वजह से ज़्यादा आप लोगों को ओवर्स नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन जो अच्छी खासी ओवर कर सकती हैं Amelia Kerr, Fran Jones, Jess Kerr और हेली जॉनसन का नाम आप लोग मान के चल सकते हो। बाकी ली ताओ, ठीक है। अब इन्हीं लोगों में से एक दो ओवर कटेगा तो आप लोगों को सोफी डिवाइन भी बॉलिंग करती हुई दिख सकती है। तो इनके तरफ से छह बॉलर का ऑप्शन है। वैसे विकल्प की बात किया जाए तो यहाँ से सूजी बेट्स भी बॉलिंग करती हैं, लेकिन हाल फिलहाल इन्होंने बॉलिंग नहीं किया, तो फिलहाल जो कि पिछले मुकाबले में बॉलिंग की है हम लोग इन्हीं के अकॉर्डिंग मान के चलने वाले हैं। बात करते हैं दूसरी जो कि बांग्लादेश वुमेन्स की टीम रहने वाली, इनके तरफ से खिलाड़ी क्या कुछ स्कोर करके आ रहे हैं। तो मुर्शिदा खातून के साथ यहाँ से दिलारा अख्तर ओपनिंग करती हुई दिख जाएंगी। तीन का स्कोर मुर्शिदा खातून ने किया था, वही दिलारा अख्तर के दो ही रन थे। बाकी वन डाउन यहाँ पे निगारा सुल्तान जो कि टीम की कैप्टन है और इनका खाता नहीं खुल पाया था। उसके बाद फरगना हक खेली थी जिन्होंने पाँच रनों का स्कोर किया था। बाकी रुमाना अहमद की बात करते हैं तो इनका भी बैटिंग से भी खाता नहीं खुला था, बॉलिंग से भी खाता नहीं खुला था। रितु मोनी की बात करते हैं, छः रनों का स्कोर ये की थी, बॉलिंग से विकेट नहीं निकाल पाई थी। बाकी फाहिमा खातून की बात करते हैं तो पाँच रनों के स्कोर ये की थी, बॉलिंग से इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। सलमा खातून को भी कोई भी विकेट नहीं मिला था। बाकी नाहिदा अख्तर ने एक विकेट निकाला था। और ये पूरी जो बांग्लादेश की लाइनअप है ना, इसमें सबसे जो कि बेस्ट रिकॉर्ड रखती हैं वो नाहिदा अख्तर ही रखती हैं। बाकी संजीदा अख्तर मेघालय को भी कोई विकेट नहीं मिला था, वहीं जहानारा आलम को एक विकेट मिला था। अब इनके तरफ से हम लोग थोड़ा सा ओपनिंग डेथ बॉलर ज़रा चेक कर लेते हैं। तो देखो यहाँ से आप लोग जहानारा आलम के साथ सलमा खातून को मान के चल सकते हो। वहीं डेथ में जहानारा आलम और रितु मोनी आप लोगों को बॉलिंग करती हुई दिख सकती हैं लोग। बाकी देखो वुमेन्स क्रिकेट में ज़्यादा कुछ फिक्स नहीं होता है, ठीक है, जैसे मैं हर बार कहता हूँ, तो आप लोगों को कोई भी चेंजेस भी होता हुआ दिख सकता है। तो telegram पर रहना, मैं वहाँ पर बता सकता हूँ थोड़ा सा प्रिडिक्शन करके। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन ज़रा हम लोग इनके तरफ से देख लिया जाए तो देखो इनके तरफ से बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन जो अच्छी खासी ओवर कर सकती हैं तो जहानारा आलम, रितु मोनी, बाकी शाहिदा अख्तर, सलमा खातून और संजीदा अख्तर मेघालय, ये देखो ओवर कटा था लेकिन कर सकती हैं। और वैसे मान सकते हो कि इन्हीं लोगों में से एक एक ओवर कटेगा तो रुमाना अहमद और फातिमा खातून भी बॉलिंग करती हुई दिख सकती हैं। बाकी न्यूजीलैंड वुमेन्स के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है, अगर कोई बेंच से खिलाड़ी खेल लेता है तो आप लोग देख सकते हो। वैसे मुझको नहीं लगता है कि कोई चेंज करने की आवश्यकता पड़नी चाहिए। बाकी अगर ये ये सोचेंगे कि इनकी टीम काफ़ी स्ट्रांग है तो हो सकता है चेंजेस हो, तो यहाँ से ईडी करासन वगैरह खेलती हैं तो आप लोग रिकॉर्ड देख सकते हो। बांग्लादेश वुमेन्स के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है। अब बांग्लादेश वुमेन्स के तरफ से मोस्ट ऑफ the खिलाड़ी मुझको तो सब बॉलिंग ही टाइप के देखने को मिल रहे हैं, ऑलराउंडर हैं बट बॉलिंग ही ऑलराउंडर सारे खिलाड़ी देखने को मिल रहे हैं। जो कि सबसे अच्छा मुझको इंप्रेसिव रिकॉर्ड लगा वो था नाहिदा अख्तर का, जो कि slow left arm orthodox bowling करती हैं, चौवन मुकाबले में सत्तर विकेट इनके नाम है। तो देख लेना जितने भी खिलाड़ी यहाँ से रिकॉर्ड है। बाकी चलते हैं Dream11 पर, देखते हैं इस मुकाबले से रिगार्डिंग हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो। दोस्तों आपको बताता चलूँ, पहले लाइक कर देना वीडियो अच्छी लगी हो तो, बाकी चैनल पर जो लोग नए होंगे सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाकी वीडियो देख कर आना, छोटी सी वीडियो है, छः मिनट की मात्र वीडियो, तो वीडियो देख कर आना। देखो विकेट कीपर ऑप्शन से बात करते हैं तो देखो कम से कम चार खिलाड़ी तो लेना ही है बांग्लादेश वुमेन्स की। तो यहाँ से निगारा सुल्ताना जो कि बेस्ट में लग रही हैं, बाकी जे मैकफिडिन खेलेंगी भी तो विकेट कीपरिंग के ही पॉइंट दे सकती हैं, अदरवाइज बैटिंग आने के काफ़ी लो चांसेस लो चांसेज है। तो फिलहाल निगारा सुल्ताना ही मेरी टीम में जगह बना रही हैं। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से, देखिए यहाँ से सूजी बेट्स, मैडी ग्रीन और एफ हक को टीम में ट्राई किया है।
अब मैं आपको बताता चलूँ, देखो अगर न्यूजीलैंड वुमेन्स की टीम चेज करेगी तो हो सकता है मैं यहाँ से मैडी ग्रीन को ड्रॉप करके आ, मतलब कुछ और चेंजेस मतलब मैडी ग्रीन को ड्रॉप करूंगा, फिर अपने टीम में किसी और यहाँ से बांग्लादेश के बैट्समैन को रखूंगा और यहाँ से जाकर एक बांग्लादेश का बॉलर कम कर दूंगा। फिलहाल देखो मैडी ग्रीन को मैंने ट्राई किया है, लेकिन हो सकता है अगर चेज करें तो पिछले मुकाबले में जैसे कि आप लोगों को मालूम है बांग्लादेश पूरी वुमेन्स की टीम चालीस रन के अंदर ही ऑल आउट हो गई थी, ठीक है। तो ऐसे में अगर मान लो यार अस्सी नब्बे रन बना के ऑल आउट हो जाती हैं और इनका बैटिंग ही नहीं आता है तो वेस्ट हो सकती है। तो इस वजह से आप लोग telegram पर आना, ये मुकाबला काफ़ी हद तक टॉस पर डिपेंड करने वाला है, बाकी और कोई सेफ में है भी नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन से देखिएगा तो यहाँ से सोफी डिवाइन और अमेला केर को टीम में ट्राई किया है, तीन से चार ओवर कंफर्म करने वाली है, प्लस एक ओपनिंग करेंगे और एक यहाँ पे टू डाउन खेलेंगे, तो वैसे भी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली हैं। बात करते हैं देखो बॉलिंग सेक्शन से, तो हेली जैनसन, ली ताहू, फरहान जोस और नाहिदा अख्तर और जहानारा आलम मेरी टीम में रहने वाली हैं। लेकिन जैसे मैंने आप लोगों को कहा अगर न्यूजीलैंड वुमेन्स की टीम चेज करेगी तब देखो मैं हो सकता है जहानारा आलम को यहाँ से ड्रॉप करूंगा और यहाँ से फिर माडी ग्रीन को ड्रॉप करके एम खातून को अपने टीम में ले लूंगा। बाकी फिर यहाँ से मैं जेस केर को अपने टीम में ट्राई करके चल सकता हूँ। मान लो यहाँ से जेस केर अगर एक विकेट भी निकाल देती है तो ईजिली पच्चीस पॉइंट दे सकती हैं। वहीं अगर यहाँ से जैसे कि मैंने कहा माडी ग्रीन की बैटिंग नहीं आएगी तो दिक्कत हो सकता है। तो फिलहाल के लिए तो मैडी ग्रीन को मैंने ट्राई कर लिया है, लेकिन आप लोगों को ये चेंजेस मैं बिल्कुल करता हुआ दिख सकता हूँ, telegram पर रहना इसी वजह से बोल रहा हूँ। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन देखो सोफी डिवाइन है जो कि ओपनिंग के साथ साथ दो से तीन ओवर करके दे सकते हैं। पिछले मुकाबले में बांग्लादेश वुमेन्स की टीम पहले ही ऑल आउट हो गई थी, इस वजह से ज़्यादा मौका नहीं मिला था। बाकी खुद ही टीम की कैप्टन है तो इनको किसी से पूछने की क्या आवश्यकता है, कभी भी बॉलिंग लेकर आ सकती हैं। वीसी के तौर पर यहाँ से मैं अमेला केर के साथ गया हूँ, बाकी आप चाहो तो हेली जैनसन या सूजी बेट्स को भी बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं या फिर ली ताहू को भी बना के चल सकते हो। तो फिलहाल देख लीजिए कुछ इस प्रकार की टीम है जहाँ पे मेरी कैप्टन सोफी डिवाइन है, वाइस कैप्टन अमेला केर है। लेकिन फाइनल टीम आप लोगों को अपडेटेड टीम telegram पे मिलेगा, जिसका कि लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मैंने अटैच कर दिया। लिंक वर्क नहीं करता है तब आप लोग क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर सर्च करके यहाँ पे आ सकते हो, अदरवाइज पहले तो लिंक से ही ट्राई करना आने का। बाकी होप वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। बाकी देखो सेकंड चैनल है तो हो सकता है आपके आते आते या सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं, ज़्यादा मैटर नहीं करने वाला है। आप लोग सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाज़ा मत लगाना। जो लोग यहाँ पे वो बहुत अच्छी मतलब इंजॉय करते हैं, विनिंग करते हैं और लॉस भी होता है बट अच्छा यहाँ पे लगता है। आप लोग भी आने का ज़रूर ट्राई करना। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।